अध्यात्मिक कहानिया विशाल रूप कहानी शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आप सभी से निवेदन करती हूं कि आप अगर मेरे चैनल पर नए है तो आप मेरे चैनल अध्यात्मिक कहानी को तुरंट से सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि ऐसे ही धार्मिक पुराने कहानी कताएं हम अपने चैनल द्वारा आप तक साजह करते हैं दोस्तों अगर आभी रामभक्त हैं तो मेरे साथ एक बार कहिए जय सियराम जय जय हनुमान चलिए कहानी शिरू करते हैं वानर श्रेष्ट हनुमान के मुख से ये अद्बुद्वचन सुनकर सीधा जी ने विश्मक पूर्वक कहा वानर हन हनुमान तुम्हारा शरी तो छोटा है तुम इतनी दूरी वाले मार्क पर मुझे कैसे ले जा सकोगे तुम्हारे इस दुसहासस को मैं वानर रोचित चपलता ही समझती हूं सीता का अपने प्रति अविश्वास हनुमान को अपना तिरसकार सालगा फिर उन्होंने सोचा कि म मैं अपनी इच्छान रूप रूपधारन कर सकता हूं ऐसा सोच कर वे बुधिमान कपीवर उस व्रक्ष के नीचे कूद बढ़े और सीता जी को मिश्वास दिलाने के लिए वो बढ़ने लगे चड़ मात में उनका शरीर मेरू परपत के समान उचा हो गया वे प्रजवलित अगनी के समान ते जश्वी प्रदीत होने लगे तपशात परवत के समान विशाल काय तामे के समान लाल मुक तता व्रज के समान दाण और नकवाले भयानक महावली वानर वीर हनुमान विदेही नंदनी से बोले देवी मुझ में परवत वन अट्टिकलाएं चार दिवारी और नगद्वार सहित इस लंकापूरी को रामण के साथ भी उठा ले जाने की शक्ती है अंत हे विदे नंदनी आपकी अशंका व्यर्थ है देवी आप मेरे साथ चलकर लक्षमर सहित श्री रगुनात जी का शोक दूर कीजिए हनुमान के आशर जनक रोप को विसमे से और समर्थ मैं अब मुझे किसी प्रकार की शंका नहीं रही तुम्हारी गतिवायू के समान और तेज अगनी के समान हैं किन्तु मैं तुम्हारे प्रिस्ताफ को सिकार करने में असमर्थ हो मैं अपनी इच्छा से अपने पती के अधिरिक्त किसी अन्पुरुष के शरीर का स मुझें बरताल अपनी गोद में उठा लिया था उनकी वेद्रा से मेरे शरीर आज तक जल रहा है इसका प्राय निशित तभी होगा जब रागव उस्दुष्ट का बत करेगे इसी में मेरा प्रतिशोत और उनकी प्रतिष्टा है जानकी के मुख से ऐसी युक्ट बाते सुनकर हनमान का हिर्दे गदगद हो गया मैं प्रसन होकर बोले हे देवी महानसती सादवियों को शुभा देने वाले ऐसे शब्द आप जैसी परमपती व्रता विदूशनी ही कर सकती है आपकी दशा का वर्णन मैं श्री राम जी से विस्तार पूर्वक करूँगा और उन्हें श्री रही लांका पुरी पर आक्रमण करने के लिए प्रेजित करूँगा अब आप मुझे कोई ऐसी निशानी दे जिसे मैं श्री राम चेंद जी को दे कर आपकी जीवित होने का विश्वास दिला सको और उनके अधीर हिर्दे को धैर बंदा सको धरमाल के कहने पर सीधा जी ने आपका यानि कि अपना चूड़ा मड़ी खोर कर उन्हें देते हुए कहा ये चूड़ा मड़ी तुम उन्हें दे देना इसे देखते ही उन्हें मेरे साथ साथ मेरे माता जी और अयोध्या पती महरार दश्रत का विश्रमन हो जाएगा वे ऐसे भली भाती पैचानने जाएंगे उन्हें मेरा कुशल समाचार देकर लक्षमर और वाना राज सुगरीव को भी मेरी ओर से शुप कामना है व्यक्त करना यहां मेरी जो दशा है और मेरे पती प्रती जो रावर तथा उनकी कुरूर दासियों का जो विवार है वे सब तुम अपनी आँखों से देख चुके हैं तुम समस्त विवरं रगुनाद जी को कह देना लक्षमर से कहना मैंने तुम्हारे उपर अविश्वास करके जो तुम्हें अपने ज्रिष्ट भाता के पीछे कटू वचन कह कर भीजा था उसका मुझे बहुत पश्टावा है और आज मैं उसी मूर्ता का परणाम भुगत रही है पवनसुत और अधिक में क्या कहूं तुम स्वेन बुद्धिमान और चत्र हो जैसा उचित प्रती थो वैसा कहना और करना जानकी के ऐसे कहने पर दोनों हाथ जोड़कर हनमान उनसे विदा लेकर चले गए दोस्तों उमीद करती हूँ आपको मेरे द्वारा सुनाई गए कहानी हनमान का विशाल रूप पसंदाई होगी दोस्तों अगर आप भी हनमान भगते हैं तो मेरे साथ कहिए जैसियरा जै जै हनमान दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो आप मेरे चैनल अध्यातमिक कहानी हो तो रच सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि ऐसे ही धार में पुरानी कहानी कताय मैं अपने चैनल द्वारा आप तक पहुचाती रहती हूँ दोस्तों आप देख रहे थे आपका अपना पसंदिता यूट्यूब चैनल अंध्यातमे कहानिया